ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है और अब खबर हिमाचल प्रदेश से। कांग्रेस शासित राज्य हिमाचल प्रदेश की माली हालत बद से बदतर होती जा रही है। हिमाचल प्रदेश की अर्थव्यवस्था कांग्रेस शासन में बदहाली के कगार पर खड़ी है। राज्य सरकार ने हिमाचल प्रदेश को कर्ज के जंजाल में धकेल दिया है। विशेषज्ञों के अनुमान के मुताबिक राज्य को एक हज़ार करोड़ का घाटा हुआ है। घाटे की भरपाई के लिए हिमाचल प्रदेश की कांग्रेस सरकार 800 करोड़ रुपए कर्ज लेने की योजना बना रही है। राज्य सरकार खुद ही वित्तीय मूल्यांकन के लिए वित्तीय कमीशन के पास जा पहुँची है। कांग्रेस के कारण राज्य में ओवरड्राफ्ट का संकट खड़ा हो गया है। फोर्ब्स इंडिया के मुताबिक उत्तर पूर्व के कुछ राज्यों और पंजाब को छोड़कर पूरे देश में हिमाचल प्रदेश की स्थिति सबसे खराब है। गौर करने वाली बात यह है कि 2021-22 में राज्य का ऋण सकल राज्य के घरेलू उत्पाद इकतालीस दशमलव शून्य दो प्रतिशत था, जो 2023-24 में बढ़कर चवालीस दशमलव दो शून्य प्रतिशत हो गया, जो अधिकांश अन्य राज्यों की तुलना में अधिक है। संकट विकट है और गंभीर भी है। विकास योजनाओं को लागू करने की बात तो दूर की कौड़ी है। राज्य कर्मचारियों को सैलरी देने के लिए राज्य सरकार की तिजोरी खाली है। राजस्व का पैसा ऋण और ब्याज देने में खाली हो जाता है, फिर विकास तो मीलों दूर है। कांग्रेस इस कड़वी सच्चाई से अच्छी तरह से अवगत थी, लेकिन फिर भी कांग्रेस ने चुनाव में झूठे वादे क्यों किए? नारी शक्ति वादे के मुताबिक दो साल बीत जाने के बाद भी महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये प्रति महीने नहीं मिले। पांच लाख युवाओं को सरकारी नौकरी देने का वादा किया था, नहीं दिया। दो रुपए प्रति किलो गोबर और सौ रुपए दूध खरीदने का कांग्रेस ने वादा किया था, उससे भी मुकर गए और पूरा नहीं किया। स्टार्टअप फंड के लिए 680 करोड़ रुपए नहीं दिए। 300 यूनिट बिजली कांग्रेस ने फ्री में अभी तक नहीं की है। तो तमाम जो वादे किए वो पूरे नहीं किए और कर्ज के दलदल में फंसा हुआ है हिमाचल प्रदेश।